वेलकम टू करेंट शिक्षा आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी आज इस वीडियो में हम आयस्क यानि की और मिश्र धातू यानि की एलोईज जो की इंपोर्टन्ट है एक्जाम के लिए उनको हम लोग देखने वाले हैं इसका पीडियाप आप लोग को टेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगा आप लोग उसको जोईन कर लें जिसका लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है अगर आप लोग पहली बार आ रहा है तो लोग जो सब्सक्राइब कर लें यहाँ पर हम लोग इस सिरीज में complete chemistry को revision कर रहा है अगर आप लोग ने पिछली classes को नहीं देखा तो आप लोग उनको भी जरूर देखिए पिछली class में हम लोग ने कुछ question answer किये थे आज हम लोग जो है धातू और उनके आयस्क जो है यानि की ओर इनको देखने वाले हैं यहाँ पर जो हमारी धातू यह दी गई है और इधर आयस्क यानि की ओर दिये गए है सबसे पहला हमारा धातू है sodium यानि की एने sodium का आयस्क यानि की ओर हो जाएगा चिली साल्ट पीटर और इसका chemical name है एने एनो 3 चिली साल्ट पीटर सोडियम का आयस्क है इसके लावा बोरेक्स जिसको सुहागा भी कहा जाता है इसका नाम है एने 2 B4 O7.10H2O बोरेक्स सोडियम का आयस्क है यह भी दियान लखिए दूसरा हमारा धातू है अल्मूनियम AL यानि की अल्मूनियम और इसका आयस के एक्जाम में बहुत आता है बॉक्साइट इसका केमिकल नेम है AL2O3.2H2O इसको कहते हैं बॉक्साइट अल्मूनियम का ओर है इसके लावा अल्मिना और क्रायोलाइट बेहलमूनियम के ओर होते हैं ये तीन ध्यान रखिए नेक्स्ट है आईरन यानि की FE आईरन के एसक है मेगनेटाइट FE3O4 हेमेटाइट FE2O3 और सेडिराइट FECO3 यहाँ पर आईरन के ओर हो जाएंगे ओर वे होते हैं जहां से हमको जो मेटल है ये मिलते हैं बाद में उनको जब उनको शुद्ध किया जाता है और क्या है कि हमारी जो प्रत्वी है वहाँ पर ऐसे ही मिलते हैं और उसके बाद इनको रिफाइन किया जाता है तब जब कर मेटल हमारा मिलता है copper जो हमारा हो जाएगा cu इसके ask है copper pyrites और यहाँ पर cu fe s2 copper pyrites है copper glance cu2s copper glance हो जाएगा और यह हो जाएगे copper के ask copper pyrites को जो है चाल को pyrites भी कहा जाता है यह विद्या नखेंगे और copper pyrites से copper को जिस विधी से निकाला जाता है उसका नाम है जाग प्लवन विधी के द्वारा copper को copper pyrites से अलग किया जाता है जान दखिए next है PB यानि की lead lead का important IS का है PBS यानि की galena IS का exam में बहुत बाराया हुआ है next है zinc zinc का IS का है zinc blend यानि की ZNS और calamine jaden CO3 यहां से zinc को फ्राप्ट किया जाता है thorium जो है यह पाया जाता है monogite म्रदा में और यह म्रदा पाय जाती है भारत में keral में जान लखिएगा keral में जो है thorium के भंडार बहुत पाया जाते हैं uranium का important IS का है pinch blend exam में बहुत बार पूछा गया है कि blend किसका यहां पर IS का है तो यह हो जाएगा uranium का IS का next है calcium और magnesium का IS का है dolomite दोनों का है calcium और magnesium दोनों dolomite से फ्राप्ट किया जाते हैं mercury यानि कि HG का IS को हो जाएगा HGS यानि कि mercuric sulfide यहां पर जो है mercury का IS का है और इसी को जो है सीने बार भी कहा जाता है यह ध्यान नकी आगे देखते हैं अब हम लोग कुछ LOIs हैं इनको देख लेते हैं जो कि यहां पर भी exam में यहां से भी आपको देखने को मिल जाते हैं LOI यानि कि मिश्र धातू मिश्र धातू क्या होती है मतलब कि कुछ धातू मिलाकर एक अन जो है धातू बना जाती है यहां पर 3-4 धातू मिला जाती है इसलिए इनको मिश्र धातू कहा जा रहा है उससे क्या है कि हमको एक अलग धातू मिलती है तो यही हमारे LOI होते हैं पहला है पीतल यानि कि ब्रास इसको पहचाने की ट्विक है पिता जी इसमें पहचा जाता है तामबा और जिंक अभी आपको बताते हैं कि पिता जी क्या है पिता से यहाँ पर पी से हो जाएगा पितल और ता से तामबा यानि की कॉपर यहाँ पर है और जी से जिंक तो यह ध्यान दखिएगा पीतल जो हमारा है पिताजी से मिलकर बना हुआ है पीतल तामभा और जिंक से मिलकर बना है ध्यान दखिए नेक्स्ट है कांसा यानि की ब्रॉंज हमारा है ब्रॉंज मिलकर बना होता है कॉपर और एस एन जो की टिन है इस से मिलकर बना है हमारा ब्र नेक्स्ट है गन मेटल गन मेटल बनाया जाता है कॉपर जिंक और टिन से मिलकर गन मेटल बनता है नेक्स्ट है स्टेनलेस स्टील जो स्टेनलेस स्टील है ये शुद्ध स्टील होती है बिलकुल और ये मिलकर बनती है क्रोमियम निकिल और लोहा से मिलकर जो है स्टेनलेस स्ट सिल्वर में कौन सा मेटल नहीं पाया जाता है तो वहाँ पर आप्षन आपको सिल्वर दे देगा तो सिल्वर तो इसमें होता नहीं है यही गलत होता है जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं पाया जाता है तो यह बना है जबान निकालता कुटा यानि कि जिंक निकिल और कौपर से मिलकर हमारा जर्मन सिल्वर बनता है ध्यान दकिएगा जबान निकालता कुटता तो हमारा जिंक निकिल और कौपर जर्मन सिल्वर में पाय जाते हैं यहाँ पर सिल्वर नहीं पाय जाता है ध्यान दकिए नेक्स्ट है रोल्ड गोल्ड रोल्ड गोल्ड जो है यह बना नेक्स्ट है टाका टाका जो है यह होता है शोल्डर और इसमें जो है टिन और लेड जो पीबी और एसन टिन और लेड से मिलकर टाका हमारा बना हुआ है यानि कि शोल्डर बना हुआ है और इसका प्रियोग जो है कुछ धाती होते हैं उनको जोडने के काम में आता है यह नेक निकल क्रोमियम और लोहा इन तीनों धातों को मिलाकर जो है नाइक्रोम बनता है यहां पर क्रोमियम नहीं नाइक्रोम है नाइक्रोम जो है निकल क्रोमियम और लोहा मिलाकर बनाए जाता है जो हमारा हीटर होता है जो जिसमें क्वाइल लगी होती है वो नाइक्रोम की ही क्व मुर्खो का सोना जो है इसको कहते हैं फूल्स गोल्ड और यह होता है आईरेन पायरेटीज यानि की एफी एस्टू जो है मुर्खो का सोना फूल्स गोल्ड इसको कहा जाता है आईरेन पायरेटीज इसको कहते हैं धावन सोडा में पूछा गया है कि जल के अडू कितने होते ह सोडा है हमारा Na2CO3.10H2O तो इसमें पानी के 10 अडू पाय जाते हैं यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 10H2O होता है नेक्स्ट है अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तो क्या कहते हैं तो इसको नौशादर कहा जाता है यह ध्यान रखिएगा तो हम लोगोने इस क्लास में जो है LOI और OR देखा है अगली क्लास में हम Vivid Chemistry के बारे में देखने वाले हैं और वो Chemistry की अंतिम क्लास होगी उसके बाद हम लोग जो है जितने भी Question, Answer S.S.E. के एगजाम में या फिर U.P.T.P.L.S.E. के एगजाम में या फिर